अब देख सकते हैं इसमें ऑस्टलिया के पधानमंतरी एंटोनी अलबानिस कैसे भारत के पधानमंतरी मोदी जी का स्वगत करने के लिए त्यार है Traditionally पारंपरिक तरीकी से स्वगत किया जा रहा है पधानमंतरी मोदी जी का पिल्कुल वैसे ही है जैसे हमारे इंदोस्तान में दीए में अगनी प्रजुलित करके महमानों के आरती उतारी जाती है वैसे ही ऑस्टलिया में भी अगनी प्रजुलित करके आरती उतारी जा रही है यह उनसे प्रफुत धुमा लिया जा रहा है अगनी को सुब माना जाता है यहां भी अगने को सुमाना जा रहा है और इससे यह पता चलता है कि सांस्क्रितिक रूप से तो हम पहले ही जुड़े हुए हैं जिरे प्रधारमंदी जी सिड्डी पहुंच चुके हैं और साथ हज्जारू की संख्या में प्रधारमंदी जी का संब्धन सुनने के लिए औशलिया से दूर दूर राज से भी लोग पहुंचना सुरू हो चुके हैं देखो कितने गर्म जोसी से दोनों देसों के नेता मिल रहे हैं क्या बात है किस प्रकार देभा हुए हैं चेहरे पर एक खुजी है एक दोसरे से मिलने के साथ पर चेहरे पर खुजी किस प्रकार से दिखाई पड़ रही है ये दोनों देसों के आपसे संब्धों की गहराई को भी दरसाती है और खुद एंतोनी अलबाने जाधारमंतरी मोधी जीगा सवगत करने पहुंचे उन्हें रिसीब करने पहुंचे और उसके बाद इस कम्मुनिटी इवेंट से पहले आप देख पा रहे हैं उससे पहले जो देवनों देसों की एक सांस्कृत की परिमपरा है उसके तहद यहाँ पर दोनों देसों के नेताओं का सवगत हो रहा है यह उसी समारों की तस्वीरें और इस सिटने से तस्वीरें उसी इवेंट की और अब से कुछ देर बाद पीम नरेंदर मोदी जी हज़ारों के संख्या में पहुंचे यह लोगों को समधुत करेंगे इसमें तमाम NRI और Australia के लोग भी परदा मंतरी जी को सुनने के लिए पहुंचे हैं और लगाता लोगों के आने का सिल्षा अभी तक थम नहीं रहा है इससे मालूम होता है कि बाद मंतरी जी को जो भी देखने और सुनने का क्रेज है वो अपने आप में अकल्पनी है